Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बना रहे हैं पालक पनीर। पालक पनीर बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। फ्रेंड्स, जिस तरीके से आज मैं आपको पालक पनीर बनाना सिखा रही हूँ, उसमें हमें पालक बनाने के लिए आ, मसालों को ग्राइंड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही ईजी वे से हम आपको पालक बनाना बता रहे हैं। तो इसे हम अपने घर पर किस तरह से बनाते हैं तो आइए देख लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स, ये मैंने पालक का बंच लिया है। ये देखिए, ये वन के जी का ही बंच है। तो इसे साफ़ करते हुए ये कम से कम साढ़े सात सौ ग्राम के करीब रह जाता है, ज़्यादा नहीं होता है। तो इसे हमें साफ़ करने के लिए क्या करना है, पहले मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। वैसे ज़्यादातर तो पालक साफ़ ही होती है, फिर भी इसके पत्ते कई बार ऐसे होते हैं, गंदे सड़े हुए पत्ते होते हैं, साफ़ करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरह से हमें पत्तों को तोड़ते जाना, हमें इसकी स्टेम बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करनी है, सिर्फ पत्तों का इस्तेमाल करना है। पत्तों को हमें दोनों साइड से देखना है कि उस पर कोई कीड़ा वगैरह नहीं लगा हो, ना ही कोई दाग वगैरह होना चाहिए। तो बिल्कुल साफ़ पत्तों का हमने इस्तेमाल करना है पालक पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए। इस तरह से ये देखिए, बस ये हमें नीचे का जो हिस्सा है ये बिल्कुल नहीं चाहिए, सिर्फ हमें पत्ते ही चाहिए। ये देखिए, इस पर निशान है, इसलिए मैं ये नहीं डाल रही हूँ। ये पत्ता बिल्कुल साफ़ है, इसको हम तोड़कर प्लेट में रख लेंगे। ये देखिए, इस पर भी निशान है, ये भी हमें नहीं चाहिए पत्ता, क्योंकि ये ख़राब पत्ता है, खाया हुआ पत्ता भी कीड़ों का जो है वो भी इस्तेमाल में हम बिल्कुल नहीं करेंगे। बिल्कुल साफ़ सुथरे पत्ते हमें चाहिए इसमें। ये देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से मैं सारे पत्ते तोड़कर साफ़ कर लूँगी और तोड़कर साफ़ करने के बाद मैं उसे अच्छी तरह दो से तीन बार पानी में धोकर ले लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पत्तों को अच्छी तरह से साफ़ करके पानी में तीन चार बार डालकर इसे धो लिया है और बिल्कुल साफ़ सुथरे पत्ते हैं। अब हम इसे करेंगे बॉयल, यानी कि ब्लांच करेंगे इसे हमें। तो पहले मैं गैस ऑन करके रखूँगी, उसके ऊपर पतीला, पतीले में डालेंगे काफ़ी सारा पानी ताकि पत्ते अच्छी तरह से उसमें डूब कर बॉयल होना शुरू हो जाएंगे। तो मैं पतीला रख दिया है, ये देखिए मैंने पानी भी इसमें काफ़ी सारा रख दिया है और इसमें आने देंगे हम बढ़िया सा बॉयल। बॉयल करने के बाद हम सभी पत्ते पालक के पतीले में डाल देंगे। ये देखिए पानी उबलना शुरू हो चुका है। तो हम हम सभी पत्ते इसमें डाल देंगे ताकि पत्ते अच्छी तरह से पानी में डूब जाएं। और इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, दो से तीन मिनट के लिए इसे पत्तों को हमें बॉयल करना है ताकि इसका कलर बिल्कुल एज इट इज़ रहे जैसा भी है। तो ज़्यादा हम अगर बॉयल करेंगे तो इसके पत्ते हो जाएंगे काले। ये सारे पत्ते मैंने इसमें डाल दिए हैं। इसे अच्छी तरह से एक बार हम नीचे कर देते हैं ताकि सभी पत्ते ब्लांच हो जाएं।
तो अब जैसे ही पत्ते हमारे दो से तीन मिनट के लिए बॉयल हो जाएँगे तो इसे निकाल कर हम ठंडे पानी में डुबो देंगे ताकि वो बिल्कुल ठंडे हो जाएँ और ओवर कुक ना होना शुरू हो। तो पत्तों को हम करेंगे ग्राइंडर में ग्राइंड। ये देखिए पत्ते हमारे हो चुके हैं। तो हम इसे निकाल के एकदम ठंडे पानी में डालकर रख देंगे और कर लेंगे ग्राइंड। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और कलर देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसमें। अभी आपको ये लिक्विड भी फॉर्म में नज़र आ रहा है क्योंकि मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे ग्राइंड किया है। वैसे तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी हमें हल्का सा पानी डालना पड़ता है, दो से तीन चम्मच, तभी ये इजीली ग्राइंड हो जाते हैं। अब हम लगाएँगे इसको तड़का। तो तड़के के लिए रख दूँगी मैं गैस के ऊपर कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाल दिए हैं दो चम्मच रिफाइंड ऑयल और थोड़ा सा बटर। बटर को मेल्ट होने देते हैं। जैसे ही बटर मेल्ट होगा, मेल्ट जो ये बटर है, बटर का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है पालक पनीर की सब्ज़ी में। आप बटर का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। आप यकीन मानिए इस तरह से बनाएँगे आप सब्ज़ी तो बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। मैं डाल रही हूँ इसमें जीरा। जीरे का फ्लेवर भी इसमें बहुत बढ़िया आता है। तो इसे कर लेते हैं थोड़ा सा फ्राई। और मैंने प्याज को और हरी मिर्च को ब्रिक ब्रिक चॉप किया है। मैंने ग्राइंड बिल्कुल भी नहीं किया कि इसमें अगर हम भी दिखाई देगा, इसमें बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा प्याज वगैरह। तो आप देखिए मैं किस तरह से बना रही हूँ और बहुत ही आसानी से और झटपट से बनकर तैयार हो जाती है पालक पनीर की सब्ज़ी। ये देखिए इसमें डाल दूँगी मैं दो हरी कटी हुई हरी मिर्च। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसमें से। आप भी इस तरह से बनाइए, आप भी कहेंगे वाकई बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है हरी मिर्च और जीरे की। और साथ में ही डाल दूँगी मैं इसमें प्याज। एक प्याज मैंने इस लिया है और इसे मैंने ब्रीक ब्रीक चॉप कर लिया है और इसे करेंगे हम फ्राई। ज़्यादा हमें इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हल्का लाइट ब्राउन ही हम इसे रखेंगे। और पता भी नहीं चलेगा कि ये प्याज जो चॉप करके डाले हुए हैं कि ग्राइंड करके डाले हुए हैं। पालक पनीर की सब्ज़ी में प्याज का ज़रा भी हमें दिखाई नहीं देगा मतलब कि ये देखिए मैंने डाल दिया एक चम्मच के करीब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही, बहुत ही बढ़िया। आप भी, आपको भी मालूम है जब हम तड़का लगाते हैं तो उसमें कितनी बढ़िया खुशबू आती है। बस इसी तरह से चलाते हुए इसे हमें थोड़ा सा हल्का ब्राउन करना है।
ये देखिए ब्राउन हो चुका है प्याज, इससे ज़्यादा हमें और ब्राउन नहीं करना। मैं डाल दूँगी इसमें एक ही टमाटर की प्यूरी, ये भी मैंने ग्रेटर में ग्रेट की है, मिक्सी में ग्राइंड नहीं की है, क्योंकि मैंने ब्रीक वाली साइड से इसे मैंने ग्रेट कर लिया था। तो टमाटर तो बहुत इजीली ग्रेट हो जाता है। तो इसे हम अब इसी तरह से चलाते हुए एक बार मिक्स करेंगे और डाल देंगे इसमें सभी मसाले। मसाले ज़्यादा इस्तेमाल मैं नहीं कर रही हूँ बिल्कुल भी, बहुत ही कम मसालों में हम इसे बना रहे हैं। तो बेसिक मसाले हमें इस्तेमाल करने हैं इसमें। तो सबसे पहले मैं डालूँगी इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। मैं आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें नमक डाल रही हूँ, क्योंकि नमक इसमें बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, तभी सब्ज़ी बढ़िया लगती है। और आधा चम्मच के करीब ही डाल रही हूँ मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर, ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और वन फोर टी स्पून मैंने इसमें डाला है हरी सॉरी हल्दी, क्योंकि हल्दी में जो कलर है वो इसमें बहुत बढ़िया आता है। और ये मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा सूखा धनिया का पाउडर, क्योंकि इसका फ्लेवर जो पालक पनीर की सब्ज़ी में आता है ना, तो कहने ही क्या, ये बहुत मस्त होता है धनिया पाउडर। और इसे हम अब अच्छी तरह से भून लेंगे। मसाला हमें अच्छी तरह से भूनना बहुत ज़रूरी होता है, तभी हमारी जो सब्ज़ी हम बनाते हैं तो उसका टेस्ट ज़बरदस्त आता है। तो इसे मैं ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट इसे भूनने के लिए रख दूँगी और फ्लेम करेंगे हम लो। तो दो मिनट, तीन मिनट इसे लगा लेते हैं। तीन से साढ़े तीन मिनट हो चुके हैं और इसे एक बार चला देते हैं। इसे थोड़ी देर मैं इसे और भूनूँगी जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। जो हमने ऑयल और मक्खन डाला है वो बिल्कुल सेपरेट होना चाहिए, तभी हमारा मसाला बिल्कुल अच्छी तरह से भुनकर तैयार होगा। तो दो तीन मिनट हम और लगा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला जो ऑयल है मसाले से बिल्कुल अलग हो चुका है। मसाला हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब आ रही है सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो मैं इसमें इस्तेमाल करने वाली हूँ उसकी बारी। तो उसके लिए मैं लूँगी ये आटा। इसे मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है। ये आटा मैं इसमें डाल रही हूँ कम से कम एक चम्मच के करीब। ये फ्रेंड्स आप हैरान हो रहे होंगे कि भी इसमें आटा डालने का क्या मतलब है। तो आटा डालने से जो हमारी जो पालक पनीर की ग्रेवी है वो बहुत ही बढ़िया और थिक ग्रेवी बनकर तैयार होती है। बिल्कुल जैसे बाज़ार में रेस्टोरेंट में हम खाते हैं या जो हलवाई बनाते हैं, बिल्कुल वही जो पालक पनीर है वही बिल्कुल टेस्ट इसमें आ जाता है। तो क्योंकि जब हम साग बनाते हैं तो साग में भी हम मक्की का आटा ज़रूर डालते हैं, उससे जो वो साग की जो थिकनेस है वो काफ़ी बढ़िया और ज़बरदस्त हो जाती है। तो सेम वही हम इसमें जो प्रोसेस है वो यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने इसमें डाल दिया है पालक की प्यूरी, जो हमने पालक का पेस्ट बनाया था। तो इसे कर देंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। आटे को अच्छी तरह से भून कर ही इसमें डालना है, कच्चा आटा इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो इसे मैं आटा को पकाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। तो अभी तो ये देखिए, अभी आपको थोड़ी ग्रेवी मतलब कि हल्की दिखाई दे रही है। अब इसमें बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार होने वाली है। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम। दो बड़े चम्मच मैं इसमें क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ फ्रेंड्स। आप इसमें दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसमें मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसमें दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैं डाल रही हूँ इसमें मलाई और सॉरी क्रीम। तो क्रीम दो चम्मच की क्रीम मैंने इसमें डाल दी है। क्रीम से भी इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि और ज़्यादातर मैं मलाई का ही इस्तेमाल करती हूँ, पर मैं इसमें क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अब हम डाल देंगे इसमें साथ में ही कटे हुए पनीर के टुकड़े और कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स। और फ्रेंड्स देखिए, जो पालक के पत्ते हैं हमने ब्लांच किए हुए हैं, वो भी ज़्यादातर पके हुए हैं। मसाला हमारा अच्छी तरह से पका हुआ है। रह गया पनीर। पनीर को पकाने के लिए इसे मैं ढक कर इसमें कम से कम तीन से चार मिनट के लिए बस इसे पकाऊंगी। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। इसमें डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला। मसालों में मसाला, गरम मसाला, गरम मसाले में सभी फ्लेवर होते हैं। तो अब इसमें हम मिक्स कर देते हैं मसाले को। और मसाले को, मसाले का जो फ्लेवर है इसमें अच्छी तरह से लाने के लिए मैं एक मिनट के लिए इसे ढककर और पकाऊंगी। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है और जिस तरह से पालक थी उसी तरह का कलर इसमें है और पालक सब्जी हमारी बनकर तैयार भी हो चुकी है। तो एक मिनट हो चुका है। ये देखिए सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार है और इसमें मैंने कोई पानी नहीं डाला, कुछ नहीं डाला। तो हमारी सब्जी आप देखिए जैसे जैसे ये थोड़ी ठंडी होती जाएगी इसकी थिकनेस और बढ़ती जाएगी। अब हम इसे डाल लेंगे बॉल में। लीजिए फ्रेंड्स, तैयार हो चुकी है झटपट से पालक पनीर की सब्ज़ी। आप यकीन कीजिए ये बहुत ही बढ़िया के फ्लेवर वाली पालक पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए अपने घर पर और अपने अनुभव मेरे साथ मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी है तो PLEASE मुझे ज़रूर बताइए। ये देखिए थिकनेस देखिए इसकी, और टेस्ट भी इसका बहुत ही बढ़िया टेस्ट आया है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो PLEASE मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो PLEASE मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो दोस्तों, फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।